वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिएगा।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Online Exam Preparation पर, which is the part of Study For Civil Services। दोस्तों R O A R O P Y की सीरीज चल रही है जिसमें भी हम साइंस के क्वेश्चंस को देख रहे हैं। इसके पहले हमने कई सारे सब्जेक्ट कंप्लीट कर लिए हैं, ऑलमोस्ट हमारे सारे सब्जेक्ट ही हो चुके हैं। यूपी जी के एनवायरनमेंट और इसके बाद हमने इकोनॉमिक्स भी देखा था, फिर हमने आर्ट एंड कल्चर के क्वेश्चंस भी देखे, मिसलिनियस के प्रश्नों को देखा, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, सारे सब्जेक्ट कंप्लीट कर लिए, पॉलिटी भी पढ़ लिया था इसके पहले। अब नेक्स्ट हम साइंस पढ़ रहे हैं और साइंस का ये फिफ्थ नंबर का पार्ट है, इसके पहले फोर्थ पार्ट आ चुके हैं। तो प्रीवियस वीडियो अगर आप देखना चाहते हैं तो चैनल पर प्लेलिस्ट बना दी गई है, आप चैनल पर जाकर देख सकते हैं। चलिए आज के प्रश्नों को देखते हैं। पहला प्रश्न यहाँ पर दिया गया है, ये सिर्फ एक रिवीजन सीरीज़ है जहाँ पर आपको एक साथ सब्जेक्ट वाइज प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस मिल जाएंगे। अगर आप डिटेल पढ़ना चाहते हैं तो आप हमारा Study For Civil Services का लिस्टिंग वाला वीडियो देख सकते हैं और पापा वीडियो जो हमारे आते हैं उनको देख सकते हैं। उसमें आपको सारे फैक्ट मिल जाएंगे, डिटेल में इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी, सारा कुछ अवेलेबल रहेगा, ठीक है। और Online Exam Preparation पर आपको टॉपिक वाइज भी चीज़ें मिल जाएंगी, जैसे कि, अ, कोई भी, अ, टॉपिक होता है, जैसे साइंस की बात करें तो साइंस में प्रोटीन से और जो विटामिन होता है, विटामिन से हर बार एग्जाम में प्रश्न पूछे जाते हैं, क्या दो प्रश्न आते ही हैं, तो विटामिन से संबंधित एक पूरा टॉपिक आ जाएगा। उसके बाद एक, अ, वो होता है आपका जैसे कि कोई प्रजाति है, ये मिसलिनियस का टॉपिक आ जाता है, साइंस में भी आ जाएगा और मिसलिनियस में भी आ जाएगा। कोई फसल है उसकी प्रजाति आ जाती है और रोग आ जाते हैं, रोग पूछे जाते हैं, रोगों से संबंधित, मानव रोग से संबंधित एक, अ, टॉपिक भी है और ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, एग्जाम में इससे भी प्रश्न पूछे जाते हैं। खनिज लवण हुए, तो ये सारे जो इंपॉर्टेंट टॉपिक हैं, मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है, जिनसे प्रश्न आने ही आने हैं, उन टॉपिक्स को अलग से आपको कराया जाएगा Online Exam Preparation पर। तो लगातार आप चैनल के साथ बने रहें एक एक टॉपिक करके। जैसे कि अभी आर्ट एंड कल्चर चल रहा है तो आर्ट एंड कल्चर हम पूरा कंप्लीट कर लेंगे। तो अगर डिटेल में आर्ट एंड कल्चर पढ़ना चाहते हैं तो आप जो जितना आपकी प्रीलिम्स लेवल के लिए, आर ओ आर ओ की बात कर रही हूँ, प्रीलिम्स लेवल के लिए इंपॉर्टेंट है, उतना आपका हो जाएगा, ठीक है। अब अभी हम साइंस के प्रश्नों को देखते हैं। चलिए पहला प्रश्न दिया गया है, तृतीयक प्रतिजन डीपीटी बच्चों को दी जाती है बचाव के लिए। किसके बचाव के लिए हम डीपीटी का टीका लगवाते हैं बच्चों को? तो ये रोहिणी, कुकर खांसी और tetanus, T for tetanus, P for cooker खांसी और डिप्थीरिया वगैरह, इनके बचाव के लिए बच्चों में टीका लगवाया जाता है। ऑप्शन डी सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, ये तो ब-, काफ़ी आसान सा प्रश्न है, सोडियम धातु का संग्रह निम्न में डुबोकर किया जाता है। सोडियम धातु को किस में डुबोया जाता है? मिट्टी के तेल में। ये प्रश्न अलग-अलग स्टेट पीसीएस पूछ चुके हैं। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा पेट्रोलियम परिष्करण का उपोत्पाद है?
तो इनमें से कौन सा है? पेट्रोल, चारकोल, कोयला, एसफाल्ट। तो यहाँ पर ऑप्शन डी सही उत्तर हो जाएगा, पेट्रोलियम परिष्करण का उपोत्पाद है। मतलब कि पेट्रोल, चारकोल और कोयला ये तो आपको मिल जाते हैं, किससे मिल जाएंगे? ये तो पेट्रोलियम के परिष्करण से मिल जाएंगे, लेकिन उप उत्पाद मतलब इनमें से ही निकल के एसफाल्ट आता है, तो ऑप्शन डी सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसके चयापचयी प्रक्रम से अधिकतम ऊर्जा मिलती है? तो किससे हमें ज़्यादा एनर्जी मिलती है, इंस्टेंट एनर्जी? तो ये बसा, बसा के चयापचयी जो प्रक्रम होता है उससे हमें अधिकतम मैक्सिमम एनर्जी मिलती है। अगला प्रश्न है, शुष्क बर्फ होता है, शुष्क बर्फ का क्या होता है? ठोस सी ओ टू, ठोस जो सॉलिड सी ओ टू गैस होती है उसको शुष्क बर्फ कहा जाता है। अगला प्रश्न है, भारतवर्ष में प्रथम कृषि विश्वविद्यालय की स्थापना कब हुई थी? ये इंपॉर्टेंट प्रश्न है, अलग अलग स्टेट पीसीएस में ये भी पूछा गया 1960 में। अगला प्रश्न है, एक बायोगैस संयंत्र में निम्नलिखित में से कौन सी प्रक्रिया होती है? तो जो बायोगैस संयंत्र होता है इसमें किण्वन की प्रक्रिया होती है। निम्नलिखित में से किस एक प्रदेश को मसालों का बागान कहते हैं? तो भाई मसालों का बागान कहा जाता है केरल राज्य को, यहाँ पर मसाले अच्छी श्रेणी के उत्पादित किए जाते हैं। अगला प्रश्न है, गेहूं के अधिकतम उत्पादन वाला राज्य, गेहूं का सबसे ज़्यादा उत्पादन कहाँ होता है? तो यूपी में होता है, उत्तर प्रदेश में होता है। अगला प्रश्न है, खाद्य पदार्थों के परिरक्षण के लिए प्रयोग में लाया जाने वाला रसायन कौन सा है? तो खाद्य पदार्थों का परिरक्षण हम किस रसायन के द्वारा करते हैं, किस केमिकल का यूज़ किया जाता है? सोडियम बेंजोएट, आपने देखा होगा अचार मुरब्बा वगैरह है उसमें भी यूज़ करते हैं। अगला प्रश्न है, प्रकाश वर्ष मात्रक है, किसका मात्रक है? दूरी का। अगला प्रश्न है, अब इसको प्रकाश वर्ष को क्या दूरी का मात्रक, याद रखना इसमें कंफ्यूजन हो जाता है, कई बार समय का मात्रक लगा देते हैं लोग या फिर प्रकाश वेग, तो ध्यान रखना है कि ये डिस्टेंस मापता है प्रकाश वर्ष। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से ऊर्जा का कौन सा स्रोत व्यावसायिक स्रोत नहीं है? पेट्रोलियम, परमाणु ऊर्जा, प्राकृतिक गैस, इन सब का जो है यूज़ करते हैं हम, किसमें यूज़ करते हैं? व्यवसाय में यूज़ किया जाता है। लेकिन बायोगैस जो है इसका यूज़ व्यवसायिक नहीं होता है, बायोगैस इतनी ज़्यादा उत्पादित भी नहीं होती है भारत में कि इसका व्यावसायिक स्रोत इसको माना जाए। अगला प्रश्न है, घरेलू ईंधन के रूप में प्रयुक्त एलपीजी में मुख्यतः होती है, तो एलपीजी में कौन सी गैस होती है? ब्यूटेन होती है। अगला प्रश्न है, मानव शरीर में अधिकतम मात्रा में पाया जाने वाला तत्व कौन सा है? तो मानव शरीर में, मानव शरीर में हड्डियां बहुत पाई जाती हैं और हड्डियों में होता है कैल्शियम। ऑप्शन डी सही उत्तर हो जाएगा। ये वाला जो एलपीजी वाला प्रश्न है इसको जरूर याद रखें, इंपॉर्टेंट प्रश्न है, एग्जाम में ये कई बार पूछा गया है, वनडे एग्जाम ने भी पूछा है इस प्रश्न को बार बार, और पीसीएस लेवल पर भी ये प्रश्न पूछा जाता है। अगला प्रश्न है, स्वचालित ईंधनों के लिए निम्नलिखित में से कौन सा एक हिमरोधी के तौर पर यूज़ किया जाता है? तो हिमरोधी के तौर पर यूज़ करते हैं एथिलीन ग्लाइकॉन, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इसको भी याद रखना है, एमपीपीएससी भी इस प्रश्न को पूछ चुका है। एक नैनोमीटर में कितने सेंटीमीटर होते हैं? तो दस की घात माइनस नौ सेंटीमीटर होते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस एक को हास्य गैस कहा जाता है? तो हास्य गैस कौन सी होती है? लाफिंग गैस जिसको कहते हैं नाइट्रस ऑक्साइड, एन टू ओ इसको कहा जाता है, नाइट्रस ऑक्साइड।
अगला प्रश्न है, मृग तृष्णा उदाहरण है, किसका उदाहरण है? तो ये पूर्ण आंतरिक परावर्तन का एक उदाहरण होता है एग्जाम्पल के तौर पर, जैसे कि वो रेगिस्तान वाला, रेगिस्तान की मरीचिका इसको भी कहा जाता है और मृग तृष्णा भी कहते हैं। तो ये पूर्ण आंतरिक परावर्तन का उदाहरण है, ऑप्शन बी सही उत्तर हो जाएगा। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, बुलेट प्रूफ पदार्थ बनाने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा बहुलक यूज़ किया जाता है? तो जो बुलेट प्रूफ पदार्थ होते हैं उनको बनाने के लिए हम यूज़ करते हैं पॉली कार्बोनेट्स का। किसका यूज़ करते हैं? पॉलीकार्बोनेट्स का। अब ये प्रश्न तो वन लाइनर के फॉर्म में है, इनको बस एज इट इज़ याद कर लेना है। आर एच कारक का नाम संबंधित है एक प्रकार के किससे? बंदर से। अगला प्रश्न है, गेहूं में रोटी बनाने के गुणों को प्रभावित प्रभावित करने वाला पदार्थ कौन सा है? तो गेहूं की जो रोटी है, तो रोटी कैसे बनती है? ग्लूटेन के कारण होती है। ग्लूटेन नामक पदार्थ होता है जिसके कारण हम गेहूं के आटे से रोटी बना पाते हैं, मतलब वो एक एक डो के रूप में तैयार हो जाता है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित पदार्थों पादपों में किसका संग्रह तना नहीं है? तो किसका है? गन्ना, अदरक, आलू, ये सब तना है, लेकिन शकरकंद एक तना नहीं है। ऑप्शन डी सही उत्तर हो जाएगा। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखते हैं। फल और सब्जियों में मोम के घोल का उपयोग किया जाता है किसके लिए? उनका भंडारण काल बढ़ाने के लिए किया जाता है। आपने फ्रूट्स वगैरह में देखा होगा, जैसे एप्पल है, एप्पल पे अधिकांश तौर पर एक मोम की लेयर लगी होती है जिसके कारण उसका जो भंडारण काल है वो बढ़ जाता है, मतलब उसको ज़्यादा समय तक रखा जा सकता है स्टोर करके। इसके बाद अगला प्रश्न है, यहाँ पर सूचियाँ दी गई हैं, सही मिलान करना है, जैसे एनसेफेलाइटिस, फाइलेरिया, ल्यूकीमिया और मलेरिया। तो ये किससे संबंधित है? जैसे कि अब जो इसमें सबसे ज़्यादा आसान लगी, सबसे पहले जैसे कि मलेरिया है, मलेरिया किसको प्रभावित कर, किसको प्रभावित करेगा? तो मलेरिया में क्या होता है, ब्लड सेल्स आपकी जो होती हैं वो कमज़ोर हो जाती हैं, वो कम होने लगती हैं, तो मलेरिया रक्त कोशिकाओं से संबंधित हो गया। ल्यूकीमिया अगर आपको पता हो तो ल्यूकीमिया जो है एक अस्थि मज्जा, इसको प्रभावित करता है। फाइलेरिया में क्या प्रभावित हो जाता है? फाइलेरिया में लसिका पर्व प्रभावित हो जाता है। और एनसेफेलाइटिस में क्या प्रभावित होता है? मस्तिष्क। तो ये रोग हैं और उनसे संबंधित प्रभावित जो अंग होते हैं वो हैं। तो यहाँ पर ऑप्शन डी सही उत्तर हो जाएगा इसका। जैसे इन वाले प्रश्नों में जो सबसे आसान है पहले उसको लगा लीजिए, फिर एलिमिनेट करके धीरे धीरे करके आप इसको थोड़ा सा दिमाग लगाएंगे तो आराम से इसको बन जाएगा, क्योंकि ये दो अगर आपसे बन गए तो बाकी के दो तो आराम से बन जाते हैं। ऑप्शन ही इस प्रकार के दिए जाते हैं। अगला प्रश्न है, पैंगिंग एक लाभकारी प्रक्रिया है, किसके लिए? मूंगफली में। इसके बाद अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही है? अब यहाँ सही वाला हमें चुनना है। तो vitamin B one, retinol, B two riboflavin और बी सिक्स, यहाँ पर रासायनिक नाम दिए गए हैं विटामिन के। तो ये कैल्सीफेरॉल इसका नहीं होता, ये भी गलत है, ये भी गलत है।
रेटिनॉल विटामिन ए का नाम होता है। अब यहाँ पर जो सही दिया गया है बी टू का सही दिया गया है राइबोफ्लेविन। विटामिन बी टू का रासायनिक नाम है राइबोफ्लेविन। इनमें से अगर आपको किसी के रासायनिक नाम पता है तो जल्दी से कमेंट करके बता दीजिए। इसके ऊपर एक जल्दी, बहुत ही जल्दी इसके ऊपर एक पूरा वीडियो आने वाला है विटामिन का टॉपिक, जिसमें आपको सारे फैक्ट कवर करवा दिए जाएंगे। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन एक कीट नहीं है? खटमल, घरेलू मक्खी, मच्छर तीनों ही कीट की श्रेणी में आते हैं, मकड़ी नहीं है। ऑप्शन डी से उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, प्रकाश वर्ष क्या है? वह दूरी है जो प्रकाश एक वर्ष में तय करता है, ये वाला सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, सूर्य के प्रकाश के अदृश्य अंश, जो अदृश्य भाग होता है, इसमें प्रकाश संश्लेषण किया जाता है तो कुछ किसके द्वारा? बैक्टीरिया के द्वारा। बैक्टीरिया इस समय में, इस भाग में प्रकाश संश्लेषण कर लेते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? जो गलत है वो बताना है। नियासिन पेलाग्रा सही है, थायमिन बेरी बेरी रोग होता है और विटामिन डी की कमी से रिकेट्स यानी कि सूखा रोग हो जाता है, लेकिन विटामिन के की कमी से बंध्यापन नहीं होता है। ऑप्शन डी सही उत्तर हो जाएगा, ये गलत दिया गया है। अगला प्रश्न है, माप की कौन सी इकाई को 0.39 से गुणा करने पर इंच प्राप्त होता है? तो माप की जो इकाई है सेंटीमीटर को 0.39 से गुणा करेंगे तो इंच में प्राप्त हो जाएगा। परितृप्ति और प्यास के केंद्र मानव मस्तिष्क में निम्नलिखित में से किस भाग में अवस्थित होते हैं? तो इनका जो है ये परितृप्ति हुआ, प्यास हुआ, ये जो मानव मस्तिष्क के हाइपोथैलेमस वाला पार्ट होता है उसमें अवस्थित होते हैं। ऑप्शन बी सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, प्रकाशिक तंतु निम्न में से किस सिद्धांत पर कार्य करता है? ये पूर्ण आंतरिक परावर्तन पर काम करता है। निम्नलिखित में से कौन एक प्राइमेट आधुनिक मानव का निकटतम संबंधी है? तो इनमें से कौन सा जो है मानव का अधिकतम, आधुनिक मानव का अधिकतम अधिकतम संबंधी है वो हो जाएगा और, और एक ग्यूटन, और एक ग्यूटन, ऑप्शन डी सही उत्तर हो जाएगा। तो यहाँ पर हमने आ, कई सारे प्रश्नों को देख लिया। यहाँ पर 166 नव जो प्रश्न है इसका ऑप्शन डी सही उत्तर हो जाएगा। तो हमने यहाँ पर कई सारे प्रश्नों को देख लिया। इसके आगे जो प्रश्न है उसको हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। तब तक के लिए आपसे भी चैनल के साथ जुड़े रहें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, वीडियो को लाइक भी कर दें और दोस्तों के साथ भी शेयर करें। मोर अपडेट के लिए हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कीजिए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगी। इसके अलावा Study For Civil Services की किसी भी पेड बैच से जुड़ना चाहते हैं तो इन नंबर्स पर कॉल करके जानकारी ले सकते हैं। आप सभी को नए वर्ष की हार्दिक शुभकामनाएं। नया वर्ष आप सभी के लिए मंगलमय हो और इसमें आप सभी का जो भी लक्ष्य है वो आपको प्राप्त हो जाए, ऐसी ही हमारी शुभकामनाएं हैं। जुड़े रहें चैनल के साथ। Thank you for watching this video. Thank you so much.